हम लोग पढ़ना चाहते हैं, बहुत कुछ करना चाहते हैं, लेकिन ना चाहते हुए भी हम लोग बहुत टाइम वेस्ट कर देते हैं। रोज़ सोते हैं एक हार के साथ और रोज़ अगले दिन जागते हैं एक हार के साथ, क्योंकि ना चाहते हुए भी हम वो काम कर रहे हैं जो हमको नहीं करने चाहिए। हम चाहते हैं कि हम पढ़ाई करें, लेकिन हम टाइम वेस्ट कर देते हैं, उसमें कई अलग अलग की बातें सोचने लगते हैं। बहुत सारे काम हम ऐसे करते हैं कि जो हम चाहते नहीं हम करें दिन भर में, जिससे कि हमारे दिन भर के जो टाइम है वेस्ट हो जाता है। हमने जो स्टडी प्लान्स अपने लिए बनाए थे वो प्लान्स वेस्ट हो जाते हैं एंड सारे के सारे प्लान्स धरे के धरे रह जाते हैं। इस चक्कर में रोज़ हमें हार का सामना करना पड़ता है अपने दिमाग में। उसी हार को लेके हम सोते हैं, उसी डीमोटिवेशन को लेके हम सोते हैं, नेक्स्ट डे उसी डीमोटिवेशन के साथ और उसी हार के साथ हम जागते हैं। तो इसी वजह से हम लोग कभी भी कुछ अचीव नहीं कर पाते। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको इस हार के साइकिल को ब्रेक करना है, इस डीमोटिवेशन के साइकिल को ब्रेक करना है। मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक study technique. इस टेक्निक को यूज़ करके आप लोग बहुत कम समय में अपने आप को बहुत बेहतर कर सकते हैं। लगभग एक महीने के लगभग पंद्रह दिन के अंदर ही आपको खुद में चेंजेस नज़र आने लगेंगे। आपका जो पूरा सिलेबस है वो कंप्लीट होना शुरू हो जाएगा। आपको और ज़्यादा मेहनत करने में मज़ा आने लगेगा। आपको कभी भी ऐसा नहीं लगेगा कि आप कुछ गलत कर रहे हैं, कभी भी आपका टाइम वेस्ट नहीं होने वाला। आज हम बिल्कुल प्रॉब्लम की रूट पे अटैक करने वाले हैं। हमारी मेन प्रॉब्लम होती है हमारा टाइम टेबल। हमारा टाइम टेबल रहता है, लेकिन उसके बावजूद भी हम उस टाइम टेबल को फॉलो नहीं कर पाते। कुछ ना कुछ चीज़ें ऐसी हो जाती हैं कि वो टाइम टेबल फॉलो नहीं हो पाता है। उस चक्कर में हम अपने आप से हार मान जाते हैं, हम डीमोटिवेट हो जाते हैं, अगले दिन भी पढ़ाई नहीं हो पाती। इस चक्कर में हमारे दो या चार दिन वेस्ट होते हैं एंड ये साइकिल रिपीट होता रहता है। ये साइकिल एक बार ख़त्म हुआ, ऐसे नहीं कि अब ये ख़त्म हो गया, उसके बाद अगले बार फिर से ऐसा ही होता है। हम फिर किसी और चीज़ में डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं, फ़ोन में लग गए, कुछ और देखने लग गए, क्या बोलते हैं, चैटिंग ही करने लग गए, मतलब कहीं ना कहीं टाइम वेस्ट आपका हो जाता है। तो देखो, आज मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ कैसे आपको इस साइकिल को ब्रेक करना है। देखो, सबसे पहली बात सबसे पहली बात अगर आपको कोई भी चीज़ अचीव करनी है ना, तो आपको अपना रूटीन बनाना पड़ेगा। आप अपना एक रूटीन बनाओ, अपना एक मोस्ट प्रोडक्टिव डे, जो आप सोचते हैं कि यार इस दिन में मैं मतलब बहुत अच्छी तरीके से पढ़ लिया। इस तरीके से आप जिस भी दिन को मानते हैं उस दिन को एक डायरी में लिखो कि आप उस दिन क्या करने वाले हैं, सुबह कितने बजे उठेंगे, उठ के क्या करेंगे, उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद क्या करेंगे। पूरा टाइम टेबल सेट करो। और टाइम टेबल ऐसा ना हो कि पंद्रह सोलह घंटे का आपने टाइम टेबल बना दिया कि पंद्रह सोलह घंटे पढ़ाई ही हो रही है, ऐसा कभी भी नहीं हो पाता। एक नॉर्मल ह्यूमन की तरह आपको स्लीप का टाइम भी चाहिए, आपको रोज़मर्रा के काम भी करना है, आपको खाना भी खाना है, हर चीज़ बेटरमेंट करते हुए अपना आराम से नौ से दस घंटे का प्लान बनाओ कि नौ से दस घंटे की पढ़ाई में तुम किस हिसाब से बेस्ट प्रोडक्टिविटी अचीव कर सकते हो। ठीक है, एक डायरी ले लो, डायरी या कॉपी नोटबुक कुछ भी ले लो, उसमें ऐसा करके लिखो एंड उसके नेक्स्ट पेज में लिखो कि तुम करते क्या हो। उसके बाद तुम्हें डिफरेंस मालूम चलेगा कि यहाँ और यहाँ कितना डिफरेंस आ रहा है। सबसे पहले ही तुम्हें मालूम चल जाएगा कि ये चीज़ मैं गलत करता हूँ, तो तुम्हें मालूम पड़ेगा कि क्या क्या चीज़ें तुम गलत कर रहे हो, क्या क्या चीज़ें जो हैं तुमको नहीं करनी चाहिए। ये तो सुपरफिशियल लेवल पे तुम्हें मालूम चल जाएगा कि क्या क्या चीज़ें यहाँ पे गलत हो रही हैं एंड तुम इसको डायरेक्टली इंप्लीमेंट करके चेंज कर सकते हो। लेकिन अब इसमें प्रॉब्लम क्या आती है, हमको मालूम भी रहता है, बहुत से टाइम क्या होता है हमको मालूम रहता है कि हम टाइम वेस्ट कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा होता है ऐसा। मुझे पता है कि मैं टाइम वेस्ट करता हूँ, मैं फ़ोन में लग जाता हूँ, लेकिन उसके बाद भी मैं टाइम वेस्ट कर रहा हूँ, उसके बाद भी मैं फ़ोन पे लग रहा हूँ, उसके बाद भी मैं कुछ और कर रहा हूँ, पढ़ाई नहीं कर रहा हूँ।
अपने टाइम टेबल की शुरुआत में, जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ, जब टाइम टेबल बनाओगे तो पहला जब तुम सो के उठते हो तो फर्स्ट चीज़ तुम्हें क्या करनी है, मॉक्स देने हैं। जो लोग शायद नए हैं यहाँ पे उन्हें मालूम नहीं होगा, ये चैनल banking बेस्ड चैनल है, यहाँ पे banking की टिप्स दी जाती हैं, क्योंकि मैं एक S B I P O हूँ। अब तो क्या मैं एस बी आई का स्केल वन ऑफिसर हो चुका हूँ, असिस्टेंट मैनेजर हूँ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में, एंड यहाँ पे मैं banking एग्जाम से रिलेटेड टिप्स देता हूँ। तो वहाँ पे मॉक्स का बहुत बड़ा रोल होता है। तो अगर आप नए हैं तो आप लोगों को बता दिया, एंड जो लोग ऑलरेडी हैं वो तो जानते ही हैं कि क्या बोलते हैं banking एग्जाम्स में मॉक्स का बहुत बड़ा रोल है। तो एक फ्री मॉक टेस्ट का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। ये मॉक टेस्ट बिल्कुल फ्री है, इसका कोई भी चार्ज नहीं है। जाके इसको लगाओ, देखो तुम्हारा क्या बोलते हैं इस समय कहाँ पे है, तुम किस तरह कहाँ पे स्टैंड करते हो कॉम्पिटिशन में। ये भी तुम्हें रूटीन सेट करने में मदद करेगा, क्योंकि तुम्हें मालूम मालूम चलेगा तुम्हारे वीक एरियाज क्या क्या हैं, किस एरिया में तुम्हें मेहनत करनी है। मान लो तुम्हारा रिजल्ट आता है मॉक टेस्ट के बाद, तुम्हें मालूम चलता है कि यार मेरी रीजनिंग थोड़ी कम है, वीक है, तुम्हें रीजनिंग स्ट्रॉन्ग करनी है। तुम्हें मालूम चलता है कि मेरा अर्थमेटिक वीक है, तुम्हें अर्थमेटिक में वर्क करना है। तुम्हें मालूम चलता है मेरी इंग्लिश वीक है, तुम्हें इंग्लिश में वर्क करना है। तो इस हिसाब से मॉक टेस्ट आपकी बहुत हेल्प करता है। मॉक टेस्ट एक तो रोज़ होना ही चाहिए प्रीलिम्स का, ठीक है। मेंस का मॉक आप चाहे मंथली में एक बार दो, लेकिन क्या बोलते हैं प्रीलिम्स का मॉक तो आपका लगभग रोज़ या अल्टरनेट डेज पे तो होना ही चाहिए। और फ्री का मॉक तुम्हें मिल रहा है, फ्री के मॉक्स तो हमेशा लगाने ही चाहिए। जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। और अब मैं आगे वीडियो में बढ़ता हूँ कि आगे आपको क्या क्या करना है। देखो, इन सबसे पहले आपको अपनी आदत को ब्रेक करना है। इंसान की एक बहुत बुरी आदत होती है, जब भी वो कोई बुरा काम करे वो खुद को गालियाँ देना शुरू करता है, खुद को कोसना शुरू कर देता है। आपको वो काम नहीं करना, उस काम के लिए दूसरे लोग हैं, तुमको वो काम खुद से नहीं करना है, तुमको अपने लिए करना है। चलो कोई बात नहीं, आज टाइम वेस्ट हो गया, कोई बात नहीं, अब मैं इसके आगे जो टाइम बचा है उसको मैं प्रोडक्टिव बनाऊंगा। जैसे मान लो तुमको तुमने दस घंटे का टाइम टेबल बनाया, तुमने तीन घंटे वेस्ट कर दिए, लेकिन उस चक्कर में अब तुम खुद को गाली बक के लास्ट के सेवन आवर्स की रेड नहीं मार सकते। तुम्हें इन सेवन आवर्स को प्रोडक्टिव बनाना है। तो तुमको अपने अंतरात्मा की आवाज़ को ऐसा करना पड़ेगा कि वो तुमसे प्यार से बात करे। तुमसे गलती होती है कोई बात नहीं, उस गलती को जज करे बिना वो आपको प्यार से समझाए कि कोई बात नहीं, होता है, हम और बेटर करेंगे, इससे बेटर हम कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो दो चीज़ें हो गई कि आपको क्या क्या अपने माइंडसेट में चेंजेस लाने हैं। अब बात आई study plan के बारे में, भाई रूटीन को फॉलो कैसे किया जाए, क्योंकि रूटीन बन तो जाता है लेकिन फॉलो नहीं हो पाता। देखो रूटीन बन गया पूरा पूरा दस से दस घंटे की पढ़ाई का टाइम निश्चित हो गया, उस हिसाब से इंसान बैठ भी रहा है, पढ़ने बैठता भी है। मैं ये नहीं कह रहा कि पढ़ने बैठता नहीं है आदमी, आदमी पढ़ने बैठता है, लेकिन बीच बीच में क्या होता है, नोटिफिकेशन आ गया, मैसेज आ गया, उस मैसेज को देख के इंसान लग गया मोबाइल में ही। तो मोबाइल ही क्या होता है कि मोबाइल बहुत बड़ा डिस्ट्रैक्शन बन जाता है इन चीज़ों के मामले में। तो अब मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसा मेथड कि ये मोबाइल ही आपके लिए एक पावर बन जाएगा, ये मोबाइल ही आपको सशक्त कर देगा कि आपकी पढ़ाई की तरफ। इस टेक्निक का नाम जो है वो है अलार्म क्लॉक मेथड। ये है मिस्टर श्वेताभ गंगवार की दी हुई टेक्निक। इसमें क्या करना है आपको, अपने मोबाइल में आपको हर घंटे पे एक अलार्म सेट करना है, ठीक है, हर घंटे पे एक अलार्म सेट करना है और सिंपल इसके साथ साथ एक जर्नल बनाना है। जर्नल बोले तो एक नोटबुक ले लो, इसमें आपका डे बाय डे चलेगा कि आपने क्या किया, आपको पता चल जाएगा कि आपकी अब क्या स्थिति है, आप कहाँ कितना बेटर हुए हैं, ठीक है। आपको क्या करना है, अपने मोबाइल में ही हर घंटे पे एक अलार्म सेट करना है। इस अलार्म से क्या होगा अब आपका, क्योंकि इंसान का क्या होता है ना, इंसान अपने आप क्या है खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी ले नहीं पाता। अब आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके मोबाइल ने ले ली है, आपने नहीं ली है। अब हर घंटे आपका मोबाइल बजेगा, हर घंटे में आपके मोबाइल में अलार्म बजेगा। एंड उसके बाद क्या करना है, आपने उस घंटे जो भी किया आपको उस नोटबुक में लिखना है, लिखना है, पूरा लिखना है, केवल सोचना नहीं है। ये नहीं कि अलार्म बजा आपने बंद कर दिया, नहीं, जैसे ही अलार्म बजेगा आपको उस नोटबुक में लिखना है। अब इसमें ये मत सोचना कि लिख के क्या होगा, ये वो सब मजाक की बात नहीं है, आपको लिखना है। लिखना क्यों है वो भी मैं आपको बताता हूँ। देखो, मैं लिखने का अपने आप में बहुत बड़ा फ़ैन नहीं हूँ कि आप नोट्स बनाओ ये सब चीज़ें, लेकिन कुछ कुछ चीज़ें ऐसी होती है ना जिनको लिख के आपको और फ़ायदे होते हैं, वो मैं अभी आपको बताता हूँ क्या फ़ायदा आपको इससे होने वाला है। देखो, जब आप लिखोगे, हर घंटे आप लिखते जाओगे, हर घंटे आप लिखते जाओगे कि आपने क्या करा, क्या करा, क्या करा। अब अब तो अगर आपने अपना रूटीन, फिर आप लास्ट में देखोगे पूरे दिन दिन के अंत में कि आपने क्या करा, उस डायरी में, उस कॉपी में देखोगे तुमने क्या करा। उसके बाद तुम्हें दिखेगा कि यहाँ पे टाइम वेस्ट हुआ है, यहाँ पे टाइम वेस्ट हुआ है, यहाँ मैं मोबाइल में लग गया, यहाँ मैंने ये करा। तो तुम्हें पता मालूम चलेगा कि तुम्हारा जो दस घंटे का टाइम है ना, वो दस घंटे एक्चुअली ऑलमोस्ट तुम दो या तीन घंटे ही पढ़ रहे थे, सात घंटे तुमने वेस्ट ही किए हैं। केवल नाम के लिए तुमने लिख दिया कि मैं दस घंटे पढ़ाई करता हूँ, लेकिन उसमें एक्चुअल में केवल तीन या चार घंटे पढ़ाई हुई है, छः या सात घंटे वेस्ट ही हुए हैं। तो इससे क्या मालूम चलता है, आपको एक अकाउंटेबिलिटी आती है। अब और इस अकाउंटेबिलिटी को आपने खुद से नहीं करा, आपको एक बंदे ने बताया और आपको आपके मोबाइल ने बताया, किसी पर्सन ने आके नहीं बताया। अगर मैं आपको आके बोलूँ ना, अबे तू पढ़ाई लिखाई नहीं करता, तू क्या बोलते हैं टाइम वेस्ट करता है, तुम मेरे पे चढ़ जाओगे खाना पानी लेके कि तू कैसे बोल रहा है, तू जानता है मैं दस घंटे पढ़ रहा हूँ। लेकिन अब तुम्हारा मोबाइल और तुम्हारा जर्नल तुम्हें बता रहा है। इसमें बस एक चीज़ है, तुम्हें ऑनेस्ट रहना पड़ेगा खुद से। तुमने जितने घंटे पढ़ाई करी उतने घंटे पढ़ाई करना लिखो, जितने घंटे तुमने टाइम वेस्ट करा वो भी लिखो। अगर तुमने पढ़ाई करते करते बीच में चैटिंग करी है दस मिनट, तो वो दस मिनट का भी लिखो कि हाँ बीच में दस मिनट मैंने चैटिंग भी करी। तो इस तरीके से जब तुम्हारी अकाउंटेबिलिटी सेट होगी ना, क्या होता है कि जब तुमको खुद सच्चाई से तुम खुद ही वाकिफ होगे, तुम्हें कोई और सच्चाई नहीं दिखा रहा है। ये होता है जब कोई दूसरा बंदा सच्चाई दिखाता है तो इंसान को गुस्सा आता है उसके ऊपर। ये हमेशा होता है, हमारे साथ, मेरे साथ भी होता था। मुझे कोई आके बोलता था ना कि तू पढ़ाई लिखाई कुछ करता नहीं है, टाइम वेस्ट करता रहता है, तो मेरे को गुस्सा आता था कि भयंकर की दस घंटे कोचिंग की पाँच घंटे कोचिंग में रह के आता हूँ, लेकिन पाँच घंटे कोचिंग में रहने का क्या मतलब था, मैं पूरा पढ़ता ही नहीं था, मैं क्या बोलते हैं वहाँ पर बातें भी बहुत करता था। तो यही होता है, लेकिन वो चीज़ कभी कोई नोट नहीं करता। लेकिन वहाँ पढ़ाई क्या थी, दो दो या तीन घंटे पढ़ाई होती थी, दो घंटे बातें होती थी। लेकिन जब मैं बताता था मैं क्या बताता था, पाँच घंटे पढ़ के आया हूँ कोचिंग, ठीक है। तो ऐसे ही इंसान करता है। उसने क्या बोलते हैं टाइम टेबल दस घंटे का बनाया है तो बताएगा अबे दस घंटे पढ़ाई करी है मैंने, लेकिन असली में क्या चक्कर, असली में पढ़ा उसने चार या तीन घंटे ही है। वो नहीं बताएगा कि सात घंटे मैंने और जगह वेस्ट कर दिए, वो कभी कोई नहीं बताता। लेकिन अभी भी आपको कोई बता नहीं रहा है, कोई आके तुम पे कोई लड़ने के लिए नहीं है। तुम पे क्या है, तुम्हारा फ़ोन तुम्हें बता रहा है, अपने फ़ोन को तो तुम पटकोगे नहीं, प्यार जो करते हो उससे, फ़ोन ही तुम्हें बता रहा है। तुम्हारा फ़ोन, तुम्हारी हैंडराइटिंग, तुम्हारी जर्नल, ये दो चीज़ें हैं जो तुम्हें बता रही हैं कि ये गलती तुमने करी है, अब इस गलती को तुम्हें सुधारना है। अब मान लो कि तुमने पाया इसको करके कि तुम्हारे पाँच छः घंटे बर्बाद हो गए, तो उसके बाद तुम्हारा फिर से वही चक्कर शुरू हो जाएगा खुद को गाली वगैरह बकने का। जब तुम्हारे मन में आए कि मुझे खुद को गाली बकनी है, तुम्हें करना नहीं, गाली बकना बंद करो, खुद को अपने आप से गुस्सा होना छोड़ो, खुद को सुधारने की कोशिश करो, खुद को एक नया मौका दो, करो चलो कोई बात नहीं, अब एक नया मौका है। मान लो तुमने तीन चार घंटे बर्बाद करे, अभी छः घंटे बचे हैं, उन छः घंटों को प्रोडक्टिव बना लो। उन छः घंटों में ऐसे पढ़ो कि तुम्हारे बचे हुए छः घंटे बहुत प्रोडक्टिव निकले। और इस तरीके से जब तुम्हारा day by day day by day accountability के साथ तुम काम करते जाओगे ना, कि तुम्हारे सामने ही तुम्हारी घड़ी तुम्हें बता रही है कि क्या वो घड़ी मतलब तुम्हारा मोबाइल और तुम्हारा जर्नल तुम्हें बता रहा है कि क्या कहते हैं तुम गलती कर रहे हो, तो उस हिसाब से तुम क्या कर पाओगे, तुम इसको चीज़ों को लिखोगे और तुम्हारे मन में इंप्लीमेंट आएगा। और धीरे धीरे जब रोज़ के रोज़ रोज़ के रोज़ तुम देखोगे कि क्या बोलते हैं, चलो शुरू में एक दो दिन तुम इग्नोर कर दोगे, कहोगे कि अरे कोई बात नहीं चलो आगे बढ़ो, एक दो दिन तुम ऐसा कर लोगे। लेकिन जब लगभग छः सात दिन लगातार ऐसा होगा ना कि तुम्हारे कॉपी में तुम्हें रोज़ दिख रहा है यार टाइम वेस्ट, यार मोबाइल चलाया, यार चैटिंग करी, यार फेसबुक में करा, यार INSTAGRAM चलाया, यार मैंने व्हाट्सएप चलाया। चिल करना भी इंपॉर्टेंट है। अपने टाइम टेबल के बाद ना कम से कम जब तुमने दस घंटे में से कम से कम आठ या नौ घंटे पढ़ाई कर ली, उसके बाद चलो तुम बोलो कि हाँ यार अब मेरा चिल करने का टाइम है, तो तुम कर सकते हो, तो वो एक अलग चीज़ हो जाती है। लेकिन तुमने कुछ भी नहीं पढ़ा, तुमने दस घंटे में से केवल पढ़ा ही तीन घंटे है और उसके बाद तुम उसके बाद भी चिल कर रहे हो, तुमने सात घंटे चिल कर लिया, उसके बाद भी तुम्हें चिल ही करना है क्योंकि तुम अभी दस घंटे पढ़ पढ़ के उठे हो तुम्हारे हिसाब से, तो वो तो गलत है <laughs> तो वो तो गलत बात है ना। तो ये चीज़ नहीं करनी है आपको। जब अकाउंटेबिलिटी आएगी तो उस चीज़ को एक्सेप्ट करके अपने आप को गाली बकने के अलावा अपने आप से तुम्हें हार नहीं माननी। रोज़ सोना है तुम्हें एक प्रोडक्टिव माइंडसेट के साथ, तुम्हें रोज़ एक प्रोडक्टिविटी अचीव करनी है जो तुम जितनी भी तुम कर सकते हो अपने हिसाब से करो। और एक चीज़ मैं हमेशा कहता हूँ, सेट अटेनेबल टारगेट्स। ऐसा नहीं होना चाहिए कि तुमने पहले दिन करा मैं पच्चीस घंटे की मैं बीस घंटे पढ़ाई करूँगा, जो कि इम्पॉसिबल टास्क है, या दस या मैं पंद्रह घंटे पढ़ाई करूँगा, वो भी इम्पॉसिबल है। दस घंटे मैंने एक एग्जाम्पल लेके बताया है तुम्हारा, अगर अभी तुम दो या तीन घंटे पढ़ते हो तो इसको छः घंटे करो, ठीक है। टाइम को अभी छः घंटे करो, स्टार्टिंग में तुम क्योंकि बहुत कम पढ़ रहे हो, छः घंटे पढ़ो। और इस चीज़ का मैं तुम्हें एक और चीज़ देता हूँ, तुमको क्या बोलते हैं, रेगुलर रेगुलर लगातार पढ़ने की ज़रूरत नहीं है कि छः घंटे लगातार पढ़ना है, ऐसे में तुम बर्नआउट हो जाओगे। स्लॉट्स में पढ़ो, क्या बोलते हैं, दो घंटा सुबह, दो घंटा दिन में, दो घंटा शाम को, इस तरीके से अगर स्लॉट्स में पढ़ोगे तो तुमको ज़्यादा बर्नआउट भी महसूस नहीं होगा और तुम आराम से छः घंटे की स्टडी भी हो गई। अब इसको धीरे धीरे बढ़ाना भी है, क्योंकि अब इसको ढाई करो, ढाई करो, ढाई करो, ढाई घंटे का स्लॉट हो गया, फिर तीन घंटे का, तीन घंटे का, तीन घंटे का स्लॉट हो गया। ऐसे करके धीरे धीरे चीज़ों को बढ़ाना सीखो। अगर तुम एक बार में सीधे दस घंटे पढ़ोगे तो तुमसे नहीं हो पाएगा, तुम्हें धीरे धीरे चीज़ों को बढ़ाना है, ठीक है। इस तरीके से आपको चीज़ों को अचीव करना है और आप देखिएगा लगभग दस पंद्रह या बीस दिन में ही तुम्हें फ़र्क लगने लगेगा। जब अकाउंटेबिलिटी तुम्हारे दिमाग में आएगी कि हाँ यार मैं कुछ गड़बड़ कर रहा हूँ, तुम्हारा फ़ोन और तुम्हारी नोटबुक तुम्हें खुद बताएगी कि ये चीज़ यहाँ पे गलत हो रही है, क्योंकि कोई और आके बताता है इंसान ये सोचता है तू क्या जानता है मेरी मेहनत को, लेकिन जब इंसान खुद अकाउंटेबल होता है ना अपने एक्शंस के लिए, तब उसे मालूम चलता है कि हाँ यार कुछ तो गड़बड़ हो रही है, कहीं ना कहीं तो है, कुछ ना कुछ दिक्कत तो है।
ठीक है, तो इस तरीके से आप लोगों को अपनी अकाउंटेबिलिटी डिसाइड करनी है, इस तरीके से आप लोगों को पढ़ना है।